Good morning students, तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप lengthy paper कैसे attend करें जैसे history, sociology, political science, geography, elective English, elective Punjab, elective Hindi और भी जो lengthy subjects हैं जिससे आप उस exam में सारे questions भी attend कर पाओ और पास होने के साथ साथ 70-80% marks भी ले आओ तो इस वीडियो के साथ लास तक बने रहे हैं चलो शुरू करते हैं तो जितने भी lengthy paper होते हैं वो overall 80 marks से 100 marks के होते हैं जैसे history, sociology, political science, geography, elective English, elective Punjab, elective Hindi और भी कुछ subjects तो आपने इन exams की त्यारी ऐसे करनी हैं सबसे पहले आपने syllabus देखना हैं जिस भी subject की आपने त्यारी करनी हैं उसके बाद पिछले 2-3 सालों के question paper देखने हैं जो आपको इसी channel पर मिल जाएंगे फिर आपको अपने syllabus और पिछले question paper के according ही त्यारी करनी हैं अच्छी तरह और lengthy paper में ये होता है कि हर एक chapter में से एक question तो जुदूर आया होता है तो question paper में आपको choice भी मिलती है कि ये दोनों में से एक करो या फिर हर section में से एक करना कमपल सरी है तो आपने कुछ chapters तो अच्छी तरह त्यार करके जाना है एकदम और बाकी chapters अगर अच्छी तरह त्यार नहीं भी हो रहे हो तो आपने वो छोडने नहीं है आपने उन chapters को थोड़ा सा समझ लेना है कि इस chapter में बात क्या हो रही है जब आपको उन chapter में से question भी आ जाए exam में तो आप अराम से कुछ ना कुछ लिख पाओ और सबसे important instruction जो आपने ध्यान में रखनी है सबसे पहले पूरा paper attend करके आना है पूरा paper attend होगा तो 100% chances है पास होने के और जितने marks का question है उस हिसाफ से ही answer लिखें अगर 20 marks का question है तो आपने कम से कम 6 से 7 sheets फिल करनी है अगर 14, 15 जा 16 marks का question है तो आपने कम से कम 5 से 6 sheets फिल करनी है अगर 10 marks का question है तो आपने कम से कम 3 से 4 sheets फिल करनी है अगर 5 marks का question है तो आपने कम से कम 2 से 3 sheets फिल करनी है आपने कोशिश यही करनी है कि आप 30 प्लस शीट्स फिल करके आओ और साथ साथ में सभी questions attend किये गए हो फिर आपको pass होने से कोई नहीं रोख सकता आपने exam में time का ध्यान रखना है और time के according ही अपने answer लिखने है exam देते time कई बार students के पास time कम होता है और questions ज्यादा होते हैं attend करने वाले और example मान लोग कि आपके पास last में 30 मिनट बचे हुए हैं और आपके दो questions रहते हैं attend करने वाले जो 2020 marks के हैं या फिर section section marks के तो कुछ students यह सोचते हैं कि दोनों तो attend नहीं होगे time कम है इसलिए हम एक ही अच्छी तरह attend कर लेते हैं तो आपने ऐसा नहीं करना है आपने हमेशा सारे questions attend करके आने हैं आप उस 30 मिनट में 15 मिनट एक question को दोगे और बचे हुए 15 मिनट दूसरे को इसको अच्छी तरह समझ लो अगर 2020 marks के दो questions आपके रहते हैं अगर आप दोटों attend करके आऊगे तो आपको कम से कम 6 से 7 marks एक question में और 6 से 7 marks दूसरे कोशिण में अरां से मिल जाएंगे तो अगर आप लास्ट में 30 मिनट में एक ही question attend करते हो तो आपको 40 marks मैं से 20 marks का एक question तो आपने attend ही नहीं किया होगा और दूसरे 20 marks के question में आपको 9 से 10 marks मिलेंगे मतलब 40 marks में से 10 marks आपको मिलेंगे और अगर आपने दोनों question attend किये होंगे तो 40 marks में से आपको 15 marks अराम से मिल जाएंगे वो भी last में जाकर तो ये difference होता है अगर आप attend नहीं करते पूरा paper अगर पास होना है तो पूरा paper attend करके आना और सबसे पहले वोई questions attend करना जो आपको अच्छी तरह आते हैं जिससे आपका impression अच्छा पड़ेगा teacher पर और उसे लगेगा कि students को तो आता है paper और वो last तक जाते जाते आपके last वाले answers पर इतना जैदा ध्यान भी नहीं देगा और आपको बहुत अच्छे marks मिल जाएंगे exam में handwriting का भी थोड़ा ध्यान रखें specially starting की sheets में mistakes cutting कम से कम करें और यही थी कुछ बातें जो आपने ध्यान में रखनी है अपना exam देने से पहले अगर कोई doubt है तो आप कमेंट करके बहुत सकते हैं तब तक इस वीडियो को लाइक कर दो शेयर कर दो सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं है तो और बेल आकेंट जुरूर प्रेस कर दोना ताकि हम जैसे गो नवी वडियो आपके लेके हैं सबसे बले notification आपको मिल जाए thank you